अस्सलाम अलेकुम आज हम घर पे सिंपल चॉक्रिट केक बनाएंगे आप इस रेसिपी को प्रॉपरली फॉलो कीजिएगा आपका केक भी इतना ही ब्यूरिफुल और यमी बनेगा तो चलिए अब आम बिसमिला करते हैं सबसे पहले हमने एक बरतन लिया है जिसमें हम अपना केक बेक करेंगे इसे हमें हर साइड से ग्रीज करना है ओईल से बिल्कुल इस तरह से हर एक कोने से हर एक साइड से आप इसे ओईलिंग करेंगे और इसके बाद हम मैदा लेंगे और हर तरफ से छिड़क देंगे और इसे अब हम साइड पे रख देंगे हमने यहां एक बोल लिया है इसमें हम पाउडर्ड शुगर दो कप लेंगे यानि पिसी हुई चीनी कोको पाउडर थ्री बाई फोर्थ कप यानि की तीसरा हिस्सा कप का मैदा एक कप और थ्री बाई फोर्थ कप शल्ट वन टीस्पून बेकिंपोडर वन और बाई बाई टीस्पून बेकिंग सोडा वन टीस्पून और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें आड करेंगे तू एग्स टू टीस्पून वेनिला एसेंस वन कप मिल्क वेजटेबल ओईल वन बाई टू कप और हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हमने यहां हैंड विस्क लिया है और इसे हम विस्क करेंगे एक डिरेक्शन में हमने इसे अच्छे से विस्क कर लिया है आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते है हमने यहां बॉयलिंग वाटर लिया है आदा कप इसमें हमने टू टीस्पून कॉफी आड़ की है हम इसे बिलकुल अच्छे से मिक्स कर देंगे याद रखिए आपको बॉयलिंग वाटर लेना है और इसको अब हम इस मिक्स्चर में आड़ कर देंगे और अब हम टार्ट करेंगे विस्क करना बिलकुल उसी डिरेक्शन में हम करेंगे जिस डिरेक्शन में हम और रड़ी इससे पहले विस्क कर रहे थे हमारा बैटर बिलकुल रेड़ी हो चुका है आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं इतनी होनी चाहिए हम अब केक के बैटर को बरतन में डाल इसे हम बेक करेंगे कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्री सेल्शियस पे प्री हीटड अवन में मैंने अल्डरी अवन को प्री हीट कर दिया था बीस मिनिट के लिए आप भी करके रखिये और फिर इस केक को बेक कीजिएगा 35 मिनिट्स तक केक हमारा बेक हो रहा है और केक के बैटर का बिलकुल थोड़ा सा हिस्सा मैंने संबाल के रखा था इसमें मैंने चॉकलेट्स अड़ किये और इसी मैं मैं इन्हें मेल्ट करूंगी चॉकलेट मेल्ट हो गया है आप देख सकते हैं और इस स्टेज पे मैं इसमें एड़ करूंगी वन बाई टू कप अमूल की फ्रेश क्रीम इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम यहाँ आड़ करेंगे फोर ड्रॉप्स ओफ वेनिला एसेंस और फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे इसे हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस बाटर को हम अब रेफरिजरेट करेंगे एक घंटे के लिए 35 मिनिट्स हो चुके हैं केक हमारा बेक हो चुका है इसे चेक करने के लिए हम इसमें टूथपिक इंसर्ट करेंगे ये देखिए ये ड्राइ बाहर आ रही है आप इस केक को तब तक बेक करेंगे जब तक आपकी भी टूथपिक ड्राइ बाहर ना आ जाए हमारा केक अच्छे से हो चुका है बेक और अब हम इसे थंड़ा होने के लिए रख देंगे हमारा केक बिल्कुल थंड़ा हो चुका है अब हम इसे बाहर निकालेंगे केक हमारा अच्छे से बाहर आ गया अब हम इसे डेकोरेट करना शुरू करेंगे सबसे पहले हम इसके दो हिस्से कर देंगे अब हम यहां मिल्क लेंगे और हर तरफ से इसमें आड़ कर देंगे इसे हमारा केक सॉफ्ट रहेगा अब इस टेच पे जो मिक्सचर हमने रेफरिजरेट होने के लिए रग दिया था वो निकालेंगे उसे हलका सा विस्क करेंगे और हम अपने केक में लगा लेंगे हमने अच्छे से हर तरफ चॉक्लिट लगा लिया है इसके उपर में केक का दूसरा हिस्सा रग दूँगी और इसके उपर भी हम चॉक्लिट की लेरिंग करेंगे हम इसे साइड से भी लगा लेंगे ये देखी हमने हर तरफ से अच्छे से चॉक्लिट की लेरिंग कर दी है और अब हम इसे रेस्टिजरेट करेंगे पंदरा मिनिट के लिए पंदरा मिनिट के बाद हमने या थोड़ी स्प्रिंकल्स इसके उपर अड़ किये हैं थोड़ी सी चॉको चिप्स ये आपकी अपनी मर्जी है ये बिलकुल ऑप्शनल है केक हमारा बिलकुल तेयार है आप इस रेसिपी को ज़रूर ड्राइ कीजेगा और हमें अपना फीड़बैक कमेंट सेक्शन या मेरे इंस्टाग्राम आइडी पे आप दे सकते हैं अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताइक यू फो वाचीं